स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel SVM classes में। प्यारे बच्चों, आज के इस video में हम लोग देखने वाले हैं class 9 Hindi chapter आप लोग का 12 है, बारहवां चैप्टर है आप लोग का shiksha me her fer, जिसके राइटर हैं रविंद्रनाथ टैगोर। ठीक है, रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखा गया जो चैप्टर है आप लोगों का shiksha me her fer, इस अध्याय में जितना भी क्वेश्चन है सारे क्वेश्चन का उत्तर आप सभी को इस video में मिलने वाला है। सो आप लोग अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं।
चलिए बच्चों, यहाँ से आप लोग का शुरुआत होता है, ठीक है ना। आप लोग यहाँ पर देख ही सकते हैं जिस प्रकार कि class 9 Hindi chapter 12 shiksha me her fer, यहाँ से आप लोग का जो है question answer स्टार्ट होता है। और आप लोग का जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो कहता है बच्चों के मन की वृद्धि के लिए क्या आवश्यक है। ठीक है, तो देखिए बच्चों के मन की जो वृद्धि के लिए क्या आवश्यक है, ये रविंद्रनाथ टैगोर जी इस पर किस कर, किस प्रकार इसका जो वर्णन किए हैं उसको हम लोग लिखेंगे अपने उत्तर में। तो उत्तर में आप लोग को लिखना है, साहित्यकार रविंद्रनाथ टैगोर का कथन है कि जो कम से कम जरूरी है वहीं तक शिक्षा को सीमित किया गया तो बच्चों के मन में मन की वृद्धि नहीं हो सकेगी। आवश्यक शिक्षा के साथ स्वाधीनता के पाठ का पिलाना होगा, ठीक है ना, स्वाधीनता के पाठ को भी पिलाना होगा, अन्यथा बच्चे की चेतना का विकास नहीं होगा। ठीक है, इस प्रकार आप लोग क्वेश्चन नंबर 1 का उत्तर लिख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 2 की ओर बढ़ते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर 2 है आप लोगों का कि आयु बढ़ने पर भी बुद्धि की दृष्टि से वह सदा बालक ही रहेगा, कैसे? तो उत्तर लिखेंगे आप लोग कि रविंद्रनाथ टैगोर ने यहाँ बड़े ही सूक्ष्म दृष्टि से समझाने का प्रयास किया है कि आवश्यक शिक्षा के साथ साथ स्वाधीनता का पाठ भी सिखाया जाना चाहिए, वरना आयु बढ़ने पर भी बुद्धि की दृष्टि से वह सदा क्या रहेगा, बालक ही जैसा रहेगा, मतलब बालक के जैसा ही सोचेगा विचारेगा, ठीक है ना। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न 3 कहता है बच्चों के साथ यदि कोई मनोरं-, मनोरंजन की पुस्तक दिखाई पड़ी तो वह फौरन क्यों छीन ली जाती है, इसका क्या परिणाम होता है। अगर बच्चे के साथ कोई मनोरंजन वाला पुस्तक है ना, उसको दिखाया पड़ता है तो उसको तुरंत छीन लिया जाता है, इससे बच्चा पर क्या असर पड़ता होगा ना, इसका बच-, इस पर इसका क्या परिणाम होता होगा। तो देखिए आप लोग को कैसे इसका उत्तर लिखना है। लिखेंगे उत्तर में, हम चाहते हैं कि जितना शीघ्र हो सके विदेशी भा-, भाषा सीख कर इम्तहान पास करके काम जुट जाए, इसलिए बचपन से ही हाफते दाएं बाएं ना देखकर जल्दी जल्दी सबक याद करने, करने के अलावे और कुछ करने का हमारे पास समय नहीं होता है। बच्चों के हाथ में यदि कोई मनोरंजन की पुस्तक दिखाई पड़े तो वो फौरन क्या कर जाती है, छीन ली जाती है। Because उनको क्या होता है कि मतलब जो है ना, बुक का चीज़ है ना, वही सब याद करना पड़ता है, विदेशी वो है ना, वो सब उनको याद करवाना पड़ता है। सो वो क्या करते हैं, ये जो मनोरंजन की पुस्तक होती है उनको हाथ में पढ़ते ही क्या करते हैं, छीन ली जाती है, ठीक है, समझ गए होंगे। आइए देखिए प्रश्न फोर है आप लोग का कि हमारी शिक्षा में बाल्यकाल से ही आनंद का स्थान नहीं होता है, आपकी समझ से इसकी क्या वजह हो सकती है। हमारी जो शिक्षा होती है उसमें बाल्यकाल का, बाल्यकाल से ही आनंद का स्थान नहीं होता है ना, नहीं होता। तो इसमें आप, इसमें है ना, आपके विचार से इसकी क्या वजह हुई, इसको आप लोग को बताना है। तो देखिए प्यारे बच्चों, इसका उत्तर में आप लोग लिखेंगे कि मेरी समझ से साहित्यकार ने बड़ा ही विलक्षण उदाहरण देते हुए बताया कि हवा से पेट नहीं भरता, हवा से कभी पेट भरेगा नहीं। ये कौन बताए हैं, रविन्द्रनाथ टैगोर जी। पेट तो भोजन से ही भरता है, लेकिन भोजन का ठीक से हजम करने के लिए हवा आवश्यक है ना। भोजन को ठीक से अगर हम लोग को हजम करना है उसके लिए हवा की ज़रूरत पड़ती है। वैसे ही एक शिक्षा पुस्तक को अच्छी तरह पचाने के लिए बहुत ही बहुत सी पाठ्य सामग्री की सहायता जरूरी है। आनंद के साथ पढ़ने, अगर बच्चे को अगर आप लोग जो भी जैसे बोलिए एप्पल बोलिएगा सेब, तो उसको सेब का फिगर दिखाइएगा तो बच्चा ज़्यादा समझेगा। इसलिए कहता है कि पाठ्य की सामग्री की सहायता जरूरी होती है ना। आनंद के साथ पढ़ने से पठन शक्ति भी अलक्षित रूप से बढ़ती है। सहज स्वाभाविक के नियम से ग्रहण शक्ति, धारणा शक्ति और चिंता शक्ति भी सबल होती है, ठीक है। समझ में आ गया होगा आप लोगों को। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, कहता है हमारे बच्चे जब विदेशी भाषा पढ़ते हैं तब उनके मन में कोई स्मृति जागृत क्यों नहीं होती। तो देखिए उत्तर लिखेंगे, जब हमारे बच्चे विदेशी भाषा पढ़ते हैं तो शब्द विन्यास और पद विन्यास की दृष्टि से हमारी भाषा के साथ उसका कोई सामंजस्य नहीं होता है, ठीक है ना। भाव पक्ष और विषय प्रसंग भी विदेशी होते हैं, शुरू से आखिर है ना, आखिरी तक अपरिचित चीज़ें ही, इसलिए धारण उत्पन्न होने से पहले बच्चे रटना आरंभ कर देते हैं। फल वही होता है जो बिना चबाया अन्न निगलने से होता है, तब उसके मन में कोई स्मृति जागृत नहीं हो तो हो पाता है, ठीक है। आगे देख लीजिए, आगे आप लोग का क्वेश्चन है छः नंबर कि अंग्रेजी भाषा और हमारे हिंदी में सामंजस्य नहीं होने के कारणों का उल्लेख करें। तो उत्तर लिखेंगे, अंग्रेजी भाषा और हमारी हिंदी के सामंजस्य नहीं होने के कारणों में मुख्य रूप से नीचे दर्जे में शिक्षकों की भूमिका होती है। नीचे के दर्जे में जो मास्टर पढ़ाते हैं उनमें कोई एंट्रेंस पास है ना, तो कोई एंट्रेंस फेल है, एंट्रेंस इसको पढ़ेंगे, एंट्रेंस है ना, फेल होते हैं। तो अंग्रेजी भाषा, भाव, आचार, व्यवहार, साहित्य किसी भी वे परिचित नहीं हैं और उन्हीं के हाथों हमारा अंग्रेजों के साथ प्रथम परिचित हो परिचय होता है, ठीक है ना। शिक्षक ही अंग्रेजी हमें प्रथम बार बताते हैं, वे ना तो स्वदेशी भाषा अच्छी तरह जानते हैं ना हो ना ही अंग्रेजी। उन्हें बस यही सुविधा है कि बच्चों को पढ़ाने की तुलना में उनका मन बहलाना बहुत आसान है, इसी कार्य में वे पूरी तरह सफल होते हैं। आगे देखिए प्रश्न सेवन है आप लोगों के सामने लेखक के अनुसार प्रकृति के स्वराज्य के पहुंचने की क्या आवश्यक है? तो उत्तर लिखेंगे, लेखक ने प्रकृति के स्वराज्य में पहुंचने के जो उपाय सुझाया है वो सार गर्भित है। उन्होंने कहा कि यदि बच्चे को मनुष्य बनाना है तो यह क्रिया बाल्यकाल से आरंभ हो जानी चाहिए। शैशव से केवल स्मरण शक्ति पर बल न देकर उसके साथ चिंतन शक्ति और कल्पना शक्ति की स्वाधीन रूप से परिचालित करने का उन्हें अवसर दिया जाए, ठीक है ना। आगे देखिए लिखेंगे, हमारे नीरस शिक्षा में बहुमूल्य समर्थ व्यर्थ हो जाता है। हमारी बाल्य अवस्था में कैशोर्य एवं कैशोर्य में यौवन में प्रवेश करते हैं तो सुख यापन का बोझ लेकर सरस्वती के साम्राज्य में हम मजदूरी ही करते रहते हैं। मनुष्य मनुष्य है ना का विकास नहीं होता है। प्रकृति के स्वराज्य के पहुंचने के लिए लेखक ने रहन सहन संस्कृति है ना आचार विचार घर गृहस्थी इत्यादि बातों में समुचित ज्ञान होना चाहिए। अगर आप लोग इस प्रकार आंसर लिखेंगे तो पाँच में पाँच नंबर मिलेगा। जो आप लोग का हिंदी का एग्जाम होगा अगर उसमें से इस चैप्टर से क्वेश्चन आएगा तो पाँच में पाँच नंबर मिलेगा। अगर आप लोग जिस प्रकार हम क्वेश्चन का आंसर बताएँ। क्वेश्चन नंबर एट को देखिए, ऐसे हम बिल्कुल आप लोग को शॉर्ट में बताते हैं ताकि आप लोग को याद हो जाए। अगर आप लोग इसका आंसर लिखना हम बताने लगे तो इसका एक पेज में एक है ना एट नंबर क्वेश्चन का आंसर होता है, लेकिन हम इसको इतना शॉर्ट में किए हैं। तो देखिए इसके उत्तर में आप लोग को प्रश्न पहले समझाते हैं। कहता है जीवन यात्रा संपन्न करने के लिए क्या आवश्यक है, तो उत्तर लिखेंगे कि चिंता शक्ति और कल्पना आवश्यक है, ठीक है ना, इतना शॉर्ट में। आगे देखिए शक्ति कैसे है, तो शक्ति दोनों जीवन यात्रा संपन्न करने के लिए अत्यावश्यक है, इसमें संदेह नहीं है। यदि हमें वास्तव से मनुष्य होना है, अगर हमें वास्तव में मनुष्य बनना है तो इन दोनों जीवन में है ना स्थान देना होगा। इसलिए यदि बाल्यकाल में हमें चिंतन और कल्पना पर ध्यान दिया जाए तो काम पड़ने पर उसका अभाव दुखदायी सिद्ध होगा। आगे देखिए प्यारे बच्चों, नौ नंबर क्वेश्चन है, रीति में शिक्षा का क्या अभिप्राय है। लिखेंगे रीति में शिक्षा का अभिप्राय यह है कि संग्रहणीय वस्तु हाथ आते ही उसका उपयोग जा, जानना, उसका प्रकृत परिचय प्राप्त करना और जीवन के साथ ही साथ जीवन के आश्रय स्थल बताने बनाते जाना ही यही रीति में शिक्षा है। आगे देखिए कहता है क्वेश्चन नंबर टेन कि शिक्षा और जीवन एक दूसरे के परिहास किन परिस्थितियों में करते हैं, तो लिखेंगे जब हम शिक्षा के प्रति अश्रद्धा व्यक्त करते हैं सब शिक्षा भी हमारे जीवन में विमुख हो जाती है। हमारे चरित्र के ऊपर शिक्षा का प्रभाव विस्तृत परिणाम में नहीं पड़ता है। शिक्षा और जीवन का आपसी संघर्ष बढ़ता है तो वे दूसरे के प्रयास करते हैं। देखिए कितना शॉर्ट में आंसर दिए हैं, मात्र चार लाइन का आंसर है ना। आगे देखिए कहता है क्वेश्चन नंबर अलेवन कि मातृभाषा के प्रति अवज्ञा की भावना लोगों के मन में किस तरह उस पर उत्पन्न करती है। उत्तर लिखेंगे वैसे लोग जिनका दृढ़ संबंध अपनी मातृभाषा के साथ नहीं होता है, जो अपनी भाषा से दूर जा चुके होते हैं, तो ऐसे लोगों को मन मातृभाषा के प्रति अवज्ञा का भावना उत्पन्न हो जाता है, ठीक है ना। आगे देखिए कहता है व्याख्यान दो पद दिया, कहता है पहला पद हमारी हम विधाता से यही वर मांगते हैं ना ना हमें क्षुधा के साथ अन्य, शीत के साथ वस्त्र, भाव के साथ भाषा, शिक्षा के साथ शिक्षा है ना प्राप्त कर दो।
तो इसका आप लोग व्याख्या किस प्रकार कीजिएगा, जरा सुनिएगा आप लोग कि प्रस्तुत पंक्ति। देखिए जब भी प्यारे बच्चों आप लोग को व्याख्या करने के लिए बताया जाए या भावार्थ लिखने के लिए बताया जाए, इस प्रकार लिखेंगे। प्रस्तुत पंक्ति है रविंद्रनाथ टैगोर लिखित शिक्षा में हेर फेर शीर्षक निबंध से उद्धृत है। ये क्या है, निबंध है, ठीक है ना। शिक्षा में हेर फेर एक निबंध है। इसमें लेखक ने बड़े ही मनोवैज्ञानिक ढंग से भाव प्रस्तुत किया है। लेखक का कहना है कि हेर फेर दर होने से हमारे जीवन का सार्थक है ना होगा। हम सर्दी से गर्मी, सर्दी में गर्म कपड़े और गर्मी में ठंडे कपड़े जमा नहीं कर पाते हैं, तभी हमारे जीवन में इस, इसका धन्य है, वरना हमारे पास सब कुछ, ठीक है ना। इसलिए लेखक जो हैं ईश्वर से उपर्युक्त वर मांगते हैं। वह कहते हैं कि हमारी दशा तो ऐसी ही है कि पानी बीच मिन प्यासी मोही सुनी सुनी आवे हाँसी, ठीक है ना। इस प्रकार कहता है हमारे आसपास पानी है, प्यासा भी है, पानी के बीच छटपटाती तड़पती मछली की तरह हमारी स्थिति है। इस स्थिति पर हंसी भी आती है, आंखों से आंसू टपकते हैं, लेकिन हम प्यास नहीं बुझा पाते हैं, ठीक है ना। आगे देखिए पंक्ति दो जो है कहता है चिंता शक्ति और कल्पना शक्ति दोनों जीवन यात्रा के लिए संपन्न अत्यावश्यक है। तो इसके उत्तर में आप लोग लिखेंगे, यहाँ पर हम दे दिए ख नंबर का, तो आप लोग खुद से भी लिख सकते हैं। पहले तो ये जरूर लिखेंगे कि प्रस्तुत पंक्तियाँ रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा रचित शिक्षा में हेर फेर से उद्धृत है। इसमें लेखक जो है विवेचन जो किए हैं उसको लिखेगा। लेखक का कथन यहाँ पर हम दे दिए हैं पूरा आप लोग को डिटेल में। तो ये इतना अगर आप लोग लिखते हैं तो आप लोग को अच्छे से इतना पढ़कर अच्छे से लिख लेना, ठीक है ना। हम अंडरलाइन भी कर दिए सारा का, ठीक है। चलिए तो प्यारे बच्चों आगे हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह है आप लोग का कि वर्तमान शिक्षा प्रणाली का स्वाभाविक परिणाम क्या है। तो आप लोग लिखेंगे उपर्युक्त तथ्यों के आलोक से लेखक ने वर्तमान शिक्षा प्रणाली के स्वाभाविक परिमाण का बड़ा ही चिंतनीय पक्ष उपस्थित किया है। लेखक का कहना है कि जब हमारे बच्चे इस भाषा में तो पढ़ते हैं तो उसके मन में कोई स्मृति जागृत नहीं होती है, उसके सामने कोई चित्र प्रस्तुत नहीं होता है। मतलब हम आपको सिंपल में समझा देते हैं, आप लोग को खुद ही क्या करना होगा, आंसर को लिख लेना होगा। ऐसे हम बहुत शॉर्ट में दिए हैं। मतलब देखिए बच्चे को जो है ना पढ़ इसमें बताया जाए कि बच्चे को कैसे पढ़ाना है ना, शिक्षक को कैसे बच्चे को पढ़ाएंगे कि बच्चे को है ना मतलब सामाजिक उसको किस प्रकार पढ़ाना है वही इसमें बताया गया। तो हम यहाँ पर उत्तर ऐसे दे दिए हैं, आप लोग लिख लीजिएगा अच्छे से, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह है आप लोगों का, और ये अंतिम प्रश्न है। कहता है अंग्रेजी हमारे लिए काम काज की भाषा है, भाव की भाषा नहीं। कैसे? अंग्रेजी जो है हमारे लिए काम काज की भाषा है, भाव की भाषा नहीं, कैसे? तो लेखक का कथन है कि अंग्रेजी विदेशी भाषा है। अंग्रेजी क्या है भाई, विदेशी भाषा है, हमारे देश का भाषा है ही नहीं। इसे काम काज का भाषा की संज्ञा दी जा सकती है। शब्द विन्यास पद विन्यास की दृष्टि से हमारी भाषा से उसका कोई सामंजस्य नहीं है। भाव पक्ष विषय प्रसंग भी विदेशी होते हैं।
सुख से आखिर तब तक अपरिचित चीज़ें होती है। तो देखिए आप लोगों को है ना एक और प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 15, तो उसको भी देख लीजिएगा। इस प्रकार थोड़ा और उसमें है तो उसको भी देख लेते हैं। धारा उत्पन्न कर होने से पहले हमें रटना आरंभ कर देते हैं ना, मतलब कोई भी धारणा उत्पन्न होने से पहले ना हम लोग क्या करते हैं, कुछ भी चीज़ को रटना आरंभ करते हैं। फल वही होता है जो बिना चबाया अन्य को निकलने के, है ना। तो हम आप लोग को दे दिए पूरा डिटेल में कि पढ़कर भी आप लोग समझ सकते हैं। आगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 15 को देख लेते हैं, जो कि आप लोग के चैप्टर का अंतिम प्रश्न है। कहता है आज की शिक्षा और मानसिक है ना शक्ति का ह्रास कर रही है, कैसे इसके छुटकारा के लिए आप किस तरह के शिक्षा को बढ़ावा देना चाहेंगे, तो आप लोग लिखिएगा। लेखक का उपर्युक्त कथन जो है संदर्भ यह कहना है कि हमारी शिक्षा में बाल्यकाल से ही उम्मीद का स्तर नहीं है जो नितांत आवश्यक है ना, उसी की हम कंठस्थ करते हैं, उसके काम इससे काम तो किसी ना किसी तरह चल जाता है, लेकिन हमारा विकास नहीं होता है। हवा से पेट भरता है ना। और देखिए आगे क्या लिखे, पेट तो भोजन से ही भरता, लेकिन भोजन ठीक से हजम नहीं होता, ये हम पहले ही बताएं, तो आप लोग को इस प्रकार लिख लेना है इस क्वेश्चन का उत्तर। यहाँ तक हम एक बार आपको पूरा दिखा दिए क्वेश्चन नंबर 15 का उत्तर किस प्रकार आप लोग को लिखना है, यहाँ पर हम दे दिए हैं, आप लोग लिख लीजिएगा। अगर आप लोग इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप लोग टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।